किसानों की समस्या को लेकर आज वीरवार को भारतिय जंता पार्टी के कारे करताओं ने 36 गड़के कोरिया के सोन हत बाजार में प्रदर्शन किया इजोरान सरकार के खिलाफ नारे बाजी करते हुए 6 सुत्री मांग पत्र अनुव विभागी अधिकारी के माध्यम से राज्यपाल को भी सोपा गया ग्यापन के माध्यम से कहा गया कि वर्तमान में कॉंग्रेस सरकार के द्वारा किसानों से 50 प्रतिशत जुट बोरा लाने के लिए निवारे कर दिया गया है जो अनुचित है मांग की गई है कि सरकार धान खरीदी केंदर में 100 प्रतिशत बोरा उपलब्द करवाई ग्राम बड़वार के किसानों का सरकार धान खरीदी केंदर रामगड कर दिया गया है जिसको सोन हद धान खरीदी केंदर में करने की मांग की गई ग्यापन में ये भी कहा गया कि वर्तमान में सरकार के द्वारा किसानों का फसल बीमा किया जा रहा है बीमा के नाम पर राशी भी काटी जा रही है लेकिन किसानों की फसल बीमा के नाम पर पावती नहीं दी जा रही है कोरिया से समादाता राजुशर्मा की रिपोर्ट आज भारती जनता पार्टी सुनत मंडल के दौरा एक डिवस्य धरनाक परदसन कर और तसिल्दार सहाब अनुभागी धिकारी से जापनसोप कर मांग किया गया है कि तदकाल जो किसानों को समस्या उठपन हो रही है जैसे आज किसानों को बोरा उपलब्द नहीं कर आए पारा है पहले तो घरों घरों में जाकर छापा मारी किया गया लेकिन वर्तमान इस्थिति ये है कि आज किसानों को 50 पर 300 बोरा लाना निवार कर दिया गया है जब बोरा किसानों के पास नहीं है तो किसान कहां से बोरा पाएगा और उनके घरों में पहलो तो छाप पमारी किया गया आज ये इस्थिति है कि किसानों के घरों में बोरा नहीं है और धान नहीं खरीदी की जा रही है उन किसानों का टोकन भी नहीं काचा जा रहा है अगर किसानों के घरों में बोरा ना होने के कारण गर टोकन नहीं कट रहा है तो अपना धान नहीं बेच पा रहा है एक ऐसा ही ग्राम पंचायते बरवार, वहां का धान खरीदी केंद्र रामगर कर दिया गया, उस रामगर और बरवार की दूरी लगभख 70 से 80 किलोमीटर है, जब कि लगभख 1500 किलोमीटर है भाई जी ने बताया, और जब कि सोनहत खरीदी केंद्र 30 किलोमीटर की आपास ही है, इस परकार तुर परसासन को कुछ कदम उठाए ताकि किसानों को परसानी ना हो अगर इसी परकार किसानों पर परसानी बना रहा तो भारती जनता पाठी अशोनद विकास खंट करते परते किसान सअर को पर उतर कर उग्रांडोलन करेगा ऐसे ही लिटेश को बरे पाने के लिए बेल इकन को फिलिक कर हमारी चैनल को लाइख, शेर और सब्सक्राइब करें हैन्ने वाल सब्सक्राइब प्रॉर्णर करें